नमस्कार मित्रों, मेरे दोस्तों, एक ऐसे महत्वपूर्ण विषय पर, एक ऐसे महत्वपूर्ण विषय पर कुछ बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, जिस पर मुझे लगता है कि अभी तक मीडिया ने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है, लेकिन दिए जाने की ज़रूरत है। देखिए वाजपेयी सरकार में, वाजपेयी सरकार में जो हैं विनिवेश मंत्री हुआ करते थे अरुण शौरी और डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्टर हुआ करते थे। तो डिसइन्वेस्टमेंट का काम करना था उनको, उनका मंत्रालय का नाम ही यही था। तो अगर मैं गलत नहीं हूँ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उस दौरान जब वो डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्टर थे और इसका काफ़ी विरोध हो रहा था कि डिसइन्वेस्टमेंट क्यों किया जा रहा है, सरकारी कंपनियों का विनिवेश क्यों किया जा रहा है, सरकारी कंपनियों की हिस्सेदारी मार्केट में क्यों बेचा जा रहा है, शेयर मार्केट में लिस्टिंग की क्या ज़रूरत है, इसका विरोध हो रहा था। उस दौरान जो है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो अरुण शौरी ने यह बयान दिया था, उन्होंने समझाने की कोशिश की थी कि देखिए पड़ोसी चीन जो है वो बहुत तेज़ी से मार्केट रिफॉर्म्स कर रहा है और बहुत तेज़ी से जो है अपने आप को मैन्युफैक्चरिंग हब बना रहा है, अपने आप को एक उत्पादन का जो है बहुत बड़ा क्षेत्र, अपने आप को उत्पादन का एक बहुत बड़ा मार्केट बना रहा है। अब उन्होंने कहा कि इस तरह से उनकी जीडीपी में उछाल आएगा और एक दिन ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि जब अपनी इस जीडीपी और अपनी इस आर्थिक ताकत का वो इस्तेमाल करेंगे अपनी सैनिक ताकत बढ़ाने के लिए, ठीक है, और उस दिन जो है भारत तकलीफ हो सकती है। तो इसलिए जो है समय के साथ चलना, और इसलिए जो है उन्होंने कहा था उस समय, जितना मुझे याद है, और अरुण शौरी ने ही ये कहा था, अगर मैं गलत हूँ तो बहुत ही आश्चर्य की बात होगी क्योंकि इतना ज़्यादा मेरी याददाश्त धोखा नहीं दे सकती है, लेकिन उस दौरान उन्होंने कहा था कि जो है चीन को लेकर सावधान रहने की ज़रूरत है। चीन में जिस तरह से मार्केट रिफॉर्म्स हो रहे हैं और चीन में जिस तरह से डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग पर जोर दिया जा रहा है, उसको लेकर के भारत को सावधान रहने की ज़रूरत है। और आज हम क्या देख रहे हैं, ये बात वाजपेयी सरकार के दौरान है। वाजपेयी सरकार के दौरान जो है जब डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्ट्री थी और जब सर, सरकारी कंपनियों का जो है विनिवेश शुरू हुआ था, उसके बाद में सरकार जब चली गई तो उसके बाद में एक एक नेता जो गाड़ी में बैठे हुए थे वो गाड़ी से निकल रहे थे, पत्रकारों ने घेर लिया, उन्होंने पूछा कि सर डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्ट्री क्या करेंगे, या ऐसा कुछ सवाल पूछा होगा उन्होंने। तो उन नेता ने बड़े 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 उग्र अंदाज में उन्होंने कहा कि भाड़ में गया, भाड़ में गया डिसइन्वेस्टमेंट, है ना, ऐसा कुछ उन्होंने कहा था। और उस दिन मेरे ख्याल से आ, उनका नाम भी ले सकता हूँ, लेकिन खैर नाम लेने का मेरा कोई अभी मकसद नहीं है। तो मैं जो कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये कि जो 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 चीन का जो मामला है उसको हमको एक केस स्टडी के रूप में लेना चाहिए कि आज भी जबकि भारत सरकार आधिकारिक रूप से ये मान रही है कि चीन चीन की सरकार के साथ हमारे रिश्ते सामान्य नहीं हैं। जयशंकर साहब कई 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 फोरम्स पे ये बात कह चुके हैं कि चीन के साथ हमारे रिश्ते सामान्य नहीं हैं। भारत और चीन आज भी सौ बिलियन डॉलर से ऊपर का व्यापार करते हैं। हमारी निर्भरता भी कई मुद्दों पर जो है चीन के ऊपर है और हम उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं लगातार। तो आज के दिन में जो है चीन ने जो अरुण शौरी साहब ने उस समय कहा था, आज के दिन में वो बात सही होती दिख रही है। चीन के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है जो उसका, जिसका देसी प्रोडक्शन वो खुद करते हैं। इसके अलावा रॉकेट फोर्स है जिसके बारे में जो है हमारे जो सेना के जो बड़े बड़े अध्यक्ष, सेना के जो बड़े बड़े रणनीतिकार हैं वो इसके बारे में चिंता जता चुके हैं। इसके बाद उनके पास लॉन्ग रेंज बॉम्बर्स हैं, है ना, इन सबको मेंटेन करने के लिए एक न्यूक्लियर पॉस्चरिंग है उनके पास। इसके अलावा जो है कई सारी ऐसी बातें हैं। जो आज मैं मुद्दा उठा रहा हूँ वो ये है कि अभी जो यूरोप और अमेरिका के बीच में जो नाटो का जो अलायंस है, जो नाटो का जो सैन्य अलायंस है, जो नाटो का मिलिट्री अलायंस है, इसको लेकर के हमारे देश में उतनी बातें नहीं हो रही हैं, जबकि ये बात निकल के सामने आई है कि ट्रंप के द्वारा ये बात कही जा रही है कि पूरे नाटो में शामिल 31 देशों को, नाटो में शामिल 31 देशों को अपने जीडीपी का दो परसेंट रक्षा तैयारियों में लगाना होगा। ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन इसको मुझे लगता नहीं है कि इसके इस गंभीरता को समझा जा रहा है। ठीक है, आ, ये बात आ रही है कि यूक्रेन को जो है सप्लाई किया जाना है हथियार या उनकी उनको गोलियाँ या आर्टिलरी सप्लाई किया जाना है, आर्टिलरी शेल्स वगैरह, लेकिन उत्पादन क्षमता अभी यूरोप और अमेरिका की कम है तो वो उसको बढ़ाने की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि यूक्रेन को भी हम देंगे, अपनी आपूर्ति भी करेंगे और कहीं आपूर्ति होगी तो वो भी किया जाएगा। सवाल उठता है कि अगर ये 31 देश, जिनमें कि कुछ बहुत सक्षम देश हैं, बहुत आर्थिक रूप से सक्षम देश हैं, अगर ये सभी जो हैं ये कहते हैं कि साहब हम तो हम तो जो हैं अपने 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 जीडीपी का जो है दो परसेंट हम अगले बीस साल तक हम लगाते रहेंगे, तो क्या उनका क्या उनकी तैयारी हो जाएगी बीस साल में, दस साल में, पाँच साल में? आप सोच सकते हैं उनका जो हथियार आपूर्ति, हथियार उत्पादन की क्षमता कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर आज मैं एक यूरोपियन बिजनेसमैन हूँ जो कि कुछ छोटा मोटा उत्पादन करता है हथियारों का, मुझे सरकार बुला के कहती है कि साहब आप जो हैं अपनी उत्पादन क्षमता को बढ़ाइए, है ना, बीस गुना चालीस गुना बढ़ा दीजिए, दोगुना कम से कम कर दीजिए, तो मैं कहूँगा कि साहब मुझे आप बिजली में सब्सिडी दीजिए, मुझे रॉ मटेरियल मैं मैं ऑर्डर करता हूँ अभी, मुझे हाँ लोगों को ट्रेन करना होगा, मुझे लोगों को नियुक्ति करनी होगी, मुझे लोगों को ओवर टाइम देना होगा, है ना, मुझे और ज़मीन चाहिए, मुझे अपना एक्सपेंशन करना है। तो इन सब के लिए तो कहीं ना कहीं से पैसा आएगा ना, निवेश तो करेंगे, चाहे सरकार सब्सिडी दे, चाहे वो बंदा अपनी जेब से करे, लेकिन ये सब तब किया जाएगा जबकि उसको मालूम होगा कि हाँ इसकी खपत है। तो हथियार उत्पादन अगर बढ़ाई जा रही है यूरोप और अमेरिका में, NATO देशों में, तो इसका मतलब ये है कि वो हथियार उत्पादन ऐसा नहीं है कि आप एक साल प्रयास करके उसको बढ़ाएँगे और फिर अगले दिन दो हफ्ते में जो उसको कम कर देंगे, ऐसा तो होना वाला नहीं है। एक बार जब आपने उत्पादन क्षमता बढ़ा दी और उस हिसाब से आपने तैयारी कर दी, तो फिर आप कंटिन्यूसली ये चाहेंगे कि उसको मेंटेन किया जाए, उस उस प्रोडक्शन लेवल को। अगर लड़ाई नहीं होती है तो वो क्षमता कहाँ जाएगी, ये सोचने वाली बात है। अगर दुगुना, बीस गुना, चालीस गुना अगर कोई क्षमता बढ़ा दी जाती है तो सवाल ये उठता है कि अगर उसकी खपत देसी मार्केट में नहीं है तो बाहर कहीं एक्सपोर्ट होगा सस्ते में, तो वो कहाँ जाएगा? क्या पाकिस्तान जाएगा, क्या अफगानिस्तान जाएगा? मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये चिंता की बात होनी चाहिए। और जिस तरह से आज हम अमेरिका और पश्चिम के देशों पर निर्भर भी हैं, क्योंकि हमारा ट्रेड भी उनके साथ बढ़ता जा रहा है, और उसके बाद में फिर वो दो परसेंट जी आप सोचिए कि अगर वो युद्धपोत बनाने लगते हैं बड़े पैमाने पर, तो युद्धपोत बनाएँगे तो कहीं तो उसको ऐसा तो नहीं है कि अपने कहीं पार्किंग गराज में रखेंगे, वो उसको तैनात करेंगे। तो कल को वो भारत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा या भारत के मालवाहक जहाज़ों को रोकने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा, ऐसी गारंटी कौन लेगा? तो एक तरफ आपका चीन है, एक तरफ पाकिस्तान है, और अब यूरोप जैसे देश भी जो हैं, यूरोप के छोटे छोटे देश भी जो हैं, वो समूह में आकर ये कह रहे हैं कि भाई हम अपने अपने रक्षा बजट का दो परसेंट, अपने जीडीपी का दो परसेंट हम रक्षा बजट में लगाएँगे। ये बहुत बड़ी अपने आप में घटना है और इसको जो है उस हिसाब से उस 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 उस, उस गंभीरता से लेने की ज़रूरत है और भारत को अपनी तैयारियाँ मजबूत करनी होंगी, रक्षा क्षेत्र में मजबूत करनी होंगी और भारत को अपनी अपना जो पोस्चर है पूरा चेंज करना होगा। और पूरे आसपास के देशों में, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, मालदीव्स है, लक्षद्वीप है, मॉरिशस है। लक्षद्वीप तो अपने ही अपने देश का ही हिस्सा है। <laughs> लक्षद्वीप चूँकि मालदीव्स का नाम लेते ही लक्षद्वीप का नाम आ जाता है, इसलिए अपने आप जबान पर। तो मालदीव्स हो गया, मॉरिशस हो गया, इस अफ्रीका के कई देश हो गए, इन सबको इन सबको सावधान करना होगा कि भाई इस तरह से अगर आप सैन्य रणनीति और सैन्य तैयारियाँ बढ़ाते चलेंगे तो जो देश पीछे रह जाएँगे इसमें, चाहे वो चाहे आर्थिक रूप से पीछे रह गए वो भी संघर्ष कर रहे हैं, अब सैनिक रूप से पीछे रह जाएँगे अगर सैन्य तैयारियों में, तब तो बिल्कुल ही गए, है ना। तो इसके लिए जो है भारत को कोई ना कोई एक सहमति बनानी होगी कि भाई ये क्या चल रहा है और इसके जो है प्रोज एंड कॉन्स क्या होंगे, इस बारे में भारत के आम जनमानस में डिबेट होनी चाहिए। क्योंकि हम देख रहे हैं कि कि यूक्रेन के बारे में जो है ये माना जा रहा था कि किसी को नहीं मालूम था। यूक्रेन का नाम भी बहुत कम लोग जानते होंगे भारत में। अचानक एक दिन जो है रूसी राष्ट्रपति टीवी पर आते हैं, कहते हैं कि हमने स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिया और उसके बाद जो है धाए धुचू चलना चालू हो गया। तोप खाने आज तक चल रहा है वो। कब तक चलेगा कोई नहीं जानता है। ये कहा जा रहा है कि यूक्रेन का 20 परसेंट तकरीबन आज रूस के अधिकार क्षेत्र में आ गया है। तो जब 20 परसेंट उनको लाभ हुआ है तो आगे जो है अगर शांति वार्ता नहीं होती है तो वो ज़ाहिर सी बात है कि उसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक इसी तरह से आप इसराइल को देखिए। इसराइल में 6 अक्टूबर 2023 तक सब कुछ सामान्य था, लेकिन 7 अक्टूबर की घटना होती है, वो असामान्य घटना थी। उसके 7 अक्टूबर के बाद जो चल रहा है वो बिल्कुल ही असामान्य है। और आज जो पिछले महीनों में 7 अक्टूबर के बाद से जो घटनाक्रम हुआ है, आप जिस भी तरफ़ हों, आप इसराइल की तरफ़ हों, फ़िलिस्तीन की तरफ़ हों, गाज़ा की तरफ़ हों, वेस्ट बैंक की तरफ़ हों, अमेरिका की तरफ़ हों, आप जिस भी पक्ष का समर्थन करते हों, लेकिन इस बात को समझना होगा कि उस जो घटनाक्रम चल रहा है इसके बाद में वो सामान्य स्थिति वहाँ के जनता में नहीं आने वाली है लंबे समय तक। तो इसलिए कोई नहीं जानता है कि किस तैयारी का उपयोग कहाँ होगा, किस तैयारी का उपयोग कहाँ होगा कोई नहीं जानता है। और इसलिए जो है भारत के आम जनमानस में इसको लेकर सावधानी रहनी चाहिए कि जहाँ चीन एक तरफ जो है लगातार तैयारियाँ कर रहा है और तैयारियों चीन ने बहुत चालाकी की है। चीन ने नब्बे के दशक में हमसे संधि की, हमसे कभी कोई कोई कभी कोई ज़्यादा परेशान करने की कोशिश नहीं की। ये दिखाया कि हम तो बहुत शांतिपूर्ण तरीके से अपने अर्थव्यवस्था में लगे हुए हैं। और जब उसने देख लिया कि गठबंधन की सरकारें जो हैं यहाँ पूरा पूरा आप पूरा मैंने इन्होंने अपने अपने सस्ती और जो कम दर्जे की पॉलिटिक्स है उसमें लगे हुए हैं ये लोग, तो वो अपनी क्षमता बढ़ाते रहे, क्षमता बढ़ाते रहे वो। नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि आज हमारे बीच काफ़ी गैप है। हमारे हमारी सैन्य तैयारियों में, उनके सैन्य तैयारियों में काफ़ी गैप है। पिछले दो तीन साल में कुछ कमी पूरी हुई होगी, लेकिन फिर भी आज गैप है। आज वो अपने अपने देश में जो है फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट बना सकते हैं। उनके पास अपना एक बहुत बड़ा ज़खीरा है, बहुत बड़ा बेड़ा है उनके पास लॉन्ग रेंज बॉम्बर्स का, उनके पास रॉकेट फोर्स है, उनके पास सुपरसोनिक से लेकर हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी है, है ना। लोग नहीं है जन, क्योंकि आबादी में कमी आ रही है, बहुत तेज़ी से आबादी बूढ़ी हो रही है, वो बात ठीक है, लेकिन दुनिया में गुडविल उतनी नहीं रही, वो अलग बात है, लेकिन सैन्य तैयारियाँ हैं उनकी। अब इसके बाद अगर पड़ोस में जो है, अगर आप समझें कि इधर पाकिस्तान है, इधर इधर चीन है, अब यूरोप और अमेरिका भी जो है एक NATO एक इकतीस देशों का एक ऐसा समूह है जो ये कहता है कि हम में से किसी एक पर हमला हुआ तो सब पर हमला माना जाएगा।
तो उस गठबंधन में ने जो है हर एक कंपोनेंट जो है, हर एक उसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है, हर एक देश जो है वो ये कह रहा है कि हम अपने जीडीपी का दो परसेंट हम लगाएँगे रक्षा तैयारियों में। तो ये तो बहुत बड़ी घटना है। आप इकतीस देशों के समूह की रक्षा तैयारियों को अगले दस साल तक देखने वाले हैं क्या? इस पर भारत को आपत्ति लेनी चाहिए, इस पर इस पर जो है देश की जनता में जो है इसको लेकर के बहस होनी चाहिए कि ये कहाँ जा रही है, कहाँ जा रही है दुनिया और भारत इसमें कहाँ जा रहा है। मुझे लगता है कि इस गंभीर विषय पर जो है मैं समझा पाया हूँ आपको और आगे आपको समझना है कि हर छोटी बड़ी घटना का जो है असर हुआ है देश पर भी। पाकिस्तान ने जो हरकतें शुरू की थी उसका भी असर हुआ, उस पर धीरे धीरे काबू पाया गया और काबू जो है वो भारत की वजह से कम था और चीन के शोषण की वजह से ज़्यादा जो है पाकिस्तान को नुकसान हुआ और इस वजह से जो है पाकिस्तान कमज़ोर हुआ है। चीन का जो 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 बढ़ोतरी हुई उसका भी हम परिणाम भोग रहे हैं और आज जो है विदेश मंत्रालय की जो फ्राइडे को ब्रीफिंग होती है उसमें कोई हफ्ता ऐसा नहीं गुजरता है कि जब चीन पर ले कोई सवाल ना उठाए जाते हों, जब पत्रकार जो हैं वो ये ना पूछते हों कि साहब वो फलाना जहाज़ यहाँ आ रहा है भारतीय ये हिंद महासागर में, आपका क्या प्रतिक्रिया है, आप इसको कैसे देखते हैं, आप इसको कैसे समझते हैं, आप इसके बारे में क्या कर रहे हैं, ये सवाल पूछे जाते हैं। तो ये सवाल जो है ये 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 वर्तमान सरकार के तो है नहीं, पुरानी सरकारों ने जो जो लाइबिलिटी क्रिएट किया है उसी को तो वर्तमान सरकार भोग रही है, लेकिन भोगना पड़ेगा, क्या करेंगे, क्योंकि ये तो कंटिन्यूटी है, पॉलिसी कंटिन्यूटी है। तो इसलिए आज तैयारियाँ शुरू की गई हैं तो इसका असर जो है दस साल बाद दिखाई पड़ेगा। लेकिन आज जो ये घटनाक्रम हो रहा है यूरोप और अमेरिका में, इसको लेकर गंभीर होने की ज़रूरत है। अगले पाँच से सात साल में जो है बहुत ज़बरदस्त जो है पॉस्चरिंग में आज जो यूरोपीय देश जो हैं आपके यहाँ रायसीना डायलॉग में आकर के आपसे आपसे मदद और सहयोग मांग रहे हैं, पाँच साल सात साल बाद जो हैं जब वो अच्छी स्थिति में होंगे, जब वो रक्षा तैयारियों में जो हैं सक्षम हो गए होंगे, जब अपनी उत्पादन क्षमता उन्होंने बढ़ा ली होगी, तब उनका क्या पोस्चर होगा हम नहीं जानते हैं। इसलिए भारत की जनता को, भारत के युवा वर्ग को, भारत की सरकार को, भारत के सिविल सोसाइटी को इसके बारे में चर्चा करनी चाहिए। आज से शुरू कीजिए।